नमस्कार दोस्तों, मैकेनिकल सील फ्लशिंग प्लान के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे थे और हम लोगों ने सिंगल सील फ्लशिंग प्लान और ड्यूअल सील फ्लशिंग प्लान के बारे में डिटेल में बात किया है। एक एक प्लान को लेकर के इंडिविजुअली काफ़ी डिटेल्स में वीडियो बनाए गए हैं और उसी सीरीज में आज इस पार्ट में हम लोग dry gas seal plan के बारे में बात करेंगे। Dry gas seal कैसे काम करता है, उसका seal skid कैसे होता है, इसके बारे में भी डिटेल में समझेंगे। seal skid को लेकर के Compressor में इंटरलॉक क्या क्या होता है, क्या क्या ट्रिपिंग वैल्यूज दिए रहते हैं, किस किस बेसिस पे, इसके बारे में भी बहुत डिटेल में समझेंगे। तो dry gas seal से रिलेटेड जो भी पॉइंट्स आते हैं, जो इंपॉर्टेंट है, कोई भी एज ए ऑपरेटिंग पर्सनल या प्रोसेस इंजीनियर्स के लिए, वो सारे ही इंपॉर्टेंट पॉइंट को इस कवर, इस पार्ट में कवर करेंगे। Dry gas seal को लेकर के मैं पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसको लोगों ने काफ़ी पसंद किया था, बट अनफॉर्चुनेटली कुछ कारणवश उसको डिलीट करना पड़ रहा, पड़ गया था, इसीलिए ये आज एक फ्रेश वीडियो बना रहे हैं dry gas seal को, और उस वीडियो में फिर से पहले की तरह पूरे डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे। तो dry gas seal के बारे में बात करने के पहले सबसे पहले हम लोग ये जैसे dry gas seal है, अब इसके बारे में हम लोग dry gas seal कैसे काम करता है उसके पहले बात करने के पहले पहले बात समझते हैं कि Compressor में dry gas seal होता कहाँ है। तो जैसे ये देखिए एक Centrifugal Compressor है और ये Centrifugal Compressor में आप ये देखिए कि यहाँ पे ये दोनों दो, दोनों लाइनें हैं ना, ये डिस्चार्ज की लाइन है। तो मान लीजिए two stage two stage centrifugal compressor है, तो ये सारे तो डिस्चार्ज की लाइन है और ये मान लीजिए सेकेंड स्टेज सक्शन है और ये फर्स्ट स्टेज सक्शन है, इस, इस, इस तरह से। तो यहाँ पे ये देखिए ये जो पार्ट है ना, ये Impeller है और ये शाफ्ट है, और ये Impeller जहाँ पे ख़त्म होता है ना, ये पार्ट में dry gas seal रहता है। देखिए यहाँ पे शाफ्ट सील लिखा गया है, यहाँ पे बेसिकली dry gas seal है। तो एक इस साइड में और उसी तरह दूसरे साइड में भी शाफ्ट सील में, ठीक है। और यहाँ उसके बाद फिर बियरिंग्स होते हैं, जनरल बियरिंग और थ्रस्ट बियरिंग होते हैं। तो जैसे यहाँ पे जनरल बियरिंग होगा, फिर यहाँ पे थ्रस्ट बियरिंग होगा। तो मैं आपको एक्चुअल इमेज भी दिखाता हूँ कि कहाँ पे dry gas seal होता है। आ, ये देखिए ये आपका Impeller है और Impeller के बाद जहाँ पे Impeller खत्म होता है, ये फर्स्ट पार्ट में जो है ना सबसे पहले एक dry gas seal होता है, यहाँ पे dry gas seal होगा। फिर यहाँ पे देखिए जनरल बियरिंग्स है और यहाँ पे थ्रस्ट बियरिंग आएगा। और जूम करके दिखाता हूँ, जैसे देखिए, हाँ यहाँ पे इस साइड Impeller होंगे, Impeller के बाद ये पहले labyrinth रहता है, labyrinth और उसके बाद इस पोजीशन पे dry gas seal आएगा, यहाँ पे जनरल बियरिंग है और यहाँ पे थ्रस्ट बियरिंग आएगा। तो अब आप समझ गए होंगे कि dry gas seal कहाँ है। Dry gas seal बेसिकली किसके लिए है, आ, कोई भी प्रोसेस गैस है ना वो बियरिंग साइड में ना चला जाए, इसके लिए यहाँ पे सीलिंग की आवश्यकता होगी। तो सबसे पहले dry gas seal को रखना पड़ेगा ताकि जो ल्यूब ऑयल है, बियरिंग के ल्यूब ऑयल है, उधर कोई गैस ना जाए, या फिर उल्टा भी bearing oil process gas side में ना जाए, इसके लिए भी एक सीलिंग की आवश्यकता होगी, इसलिए dry gas seal को बीच में रखना पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ पे रखा गया।
अब देखिए यहाँ पे अगर जो भी प्रोसेस गैस है वो आएगा, वो पहले सबसे पहले तो labyrinth लगा दिया ताकि प्रोसेस गैस ज़्यादा इधर ना आ पाए, ठीक है, वहाँ से कुछ रोका और उसके बाद फिर ये dry gas seal लगा दिया। Dry gas seal लगाने से कोई भी प्रोसेस गैस बाहर नहीं जाएगा। अब यहाँ पे गैस और ऑयल का एक तरह से सेपरेशन हो गया। अब यहाँ पे इस dry gas seal की वजह से ल्यूब ऑयल भी इधर अंदर नहीं जा सकता, ठीक है। तो इस तरह से dry gas seal रहता है। अब dry gas seal जो है, अगर हम प्रोसेस गैस को एक तरह से आपको बाहर निकलने से रोकना है, इसका मतलब dry gas seal में एक हमको जैसे हमने सील फ्लशिंग प्लान्स भी पढ़े थे, उसमें हम लोग को जो भी सील फेसेस होता है उसमें एक लुब्रिकेशन के लिए कोई फ्लूइड देना पड़ता है, तो उसी तरह dry gas seal में भी देना पड़ेगा। तो इस तरह से देना पड़ेगा कि उसका प्रेशर जो है प्रोसेस गैस का जो यहाँ पे जो प्रेशर हो उससे ज़्यादा हो, ताकि dry gas seal का गैस जो है वो अंदर चला जाए और प्रोसेस गैस बाहर ना आए। तो इसलिए इसको इस तरह से देना पड़ेगा। तो यहाँ पे वो चीज़ समझते हैं कि मान लीजिए ये कोई Compressor है और Compressor में तो आप इसी Compressor की बात करें, चलिए मैं इसी Compressor की बात कर रहा हूँ। इस Compressor में यहाँ पे देखिए ये सक्शन प्रेशर है, ठीक है, सक्शन लाइन है, यहाँ पे इस साइड में सक्शन लाइन है, दूसरा इस साइड में सक्शन लाइन है और डिस्चार्ज बीच में है। तो अगर आप Compressor के में प्रेशर देखिएगा तो डिफरेंट पार्ट्स में रोटर के डिफरेंट पार्ट पे डिफरेंट प्रेशर होंगे। यहाँ पे मान लीजिए सक्शन प्रेशर मैं सपोज करता हूँ पॉइंट फोर के जी है, ठीक है। फर्स्ट स्टेज का डिस्चार्ज प्रेशर मान लीजिए पाँच के जी है, तो सेकंड स्टेज का डिस्चार्ज सक्शन प्रेशर मान लीजिए चार या पाँच के जी के आसपास है, और फाइनल स्टेज का डिस्चार्ज प्रेशर मान लीजिए सिक्सटीन के जी है। इस तरह से प्रेशर है। तो अब पॉइंट ये आता है कि इस साइड में अगर प्रेशर देखोगे तो इस साइड में तो प्रेशर फाइव के जी के आसपास हो गया, और इस साइड में देखोगे प्रेशर तो point four point five K G के आसपास हो गया। तो अगर dry gas seal में हमको कोई गैस देना है तो हमें किस प्रेशर पर देना चाहिए? अगर मैं पॉइंट फाइव से थोड़ा सा ज़्यादा देता हूँ, मान लीजिए एक के जी पे दे रहा हूँ, तो एक के जी का तो गैस इधर आएगा, इधर तो गैस बाहर नहीं जाने देगा। बट यहाँ पे अगर एक के जी का दूंगा तो इधर का तो गैस बाहर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर फाइव के जी है। आप समझ रहे हैं ना? और अगर मान लीजिए हम फाइव से ज़्यादा दे दे, सिक्स के जी पे दे दे, तब तो क्या होगा, यहाँ पे सिक्स के जी का प्रेशर अगर मैं dry gas seal में देता हूँ तो सिक्स के जी का प्रेशर होने की वजह से तो बहुत सारा गैस अंदर जाने लगेगा। तो एक तरह से जो भी हम dry gas seal में एज ए लुब्रिकेशन के लिए जो, जो भी हम नाइट्रोजन या जो भी यूज करेंगे तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में अंदर जाने लगेगा, तो बहुत सारा लॉस होगा। तो क्या करें, तो उसके लिए एक ना उस वो चीज़ ना हो, इसके लिए एक हम लोग एक सील बैलेंसिंग लाइन बनाते हैं। सील बैलेंसिंग लाइन कैसे कैसे बनाते हैं, दोनों एंड में जो labyrinth होता है, labyrinth से ही एक टैपिंग ले लेते हैं। जैसे यहाँ पे ये टैपिंग लिया हुआ है और ये टैपिंग लेकर के दोनों साइड के labyrinth से टैपिंग लेकर के उन दोनों को जोड़ देते हैं सक्शन लाइन में। तो इस तरह से ये रेफरेंस लाइन बन जाता है और यहाँ का जो प्रेशर होता है रेफरेंस गैस प्रेशर हो जाता है, ठीक है। तो अब क्या हुआ, रेफरेंस गैस प्रेशर हो गया और वहां से थोड़ा सा आप ज़्यादा अमाउंट पे, से पॉइंट फाइव के जी ज़्यादा अमाउंट पे ये जो चला जाएगा वो seal skid में चला जाएगा। seal skid के बारे में बहुत डिटेल में बात करेंगे। वो जा कर के प्रेशर कंट्रोल वाल्व को एक डीपी मेंटेन करता है ताकि पॉइंट फाइव के जी उससे ज़्यादा दे। तो ये labyrinth वाला पार्ट मैं थोड़ा और डिटेल में यहाँ पे बताऊँ तो जैसे ये देखिए, ये labyrinth है, यहाँ पे इंपेलर्स थे, यहाँ पे इंपेलर्स थे, और यहाँ पे जो पहला पार्ट जो labyrinth है वो तो प्रोसेस गैस को बहुत ज़्यादा माने अब इधर आने से रोक दिया। उसके बाद जो ये टैपिंग है ना, यहाँ से एक टैपिंग लिया और ये आपका सील बैलेंसिंग लाइन में गया, ठीक है। उसी तरह दूसरे साइड से भी होगा, Impeller के इस साइड से भी होगा, इधर से भी एक टैपिंग दिया, और ये दोनों टैपिंग लेकर के दोनों को सक्शन लाइन से जोड़ देता है। सक्शन लाइन से जोड़ दिया, Compressor के सक्शन लाइन से जोड़ दिया, और फिर ये जो है इस तरह से अब यहाँ पे प्रेशर और दूसरे साइड में भी प्रेशर सेम हो गया, दोनों को जोड़ दिया। मान लीजिए जो भी ज़्यादा प्रेशर कम से एक तरह से मिल गया तो एक लाइन का प्रेशर सेम हो गया। अब वहाँ उस प्रेशर से हमको पॉइंट फाइव के जी ज़्यादा देना है। तो इस तरह से रेफरेंस गैस प्रेशर, या इसको हम लोग सील बैलेंसिंग लाइन, इस लाइन को सील बैलेंसिंग लाइन भी बोलते हैं, इसका आपको पर्पज समझ में आ गया, ठीक है। अब आप देखिए कि ये Compressor है, दोनों एंड में dry gas seal है। अब dry gas seal में हम लोग को, जैसे हम लोगों ने जो भी पार्ट बात किया था, जो भी मैकेनिकल सील फ्लशिंग प्लान में बात किया था, तो हमने देखा था कि जो सील के फेस में फ्लशिंग के लिए ना जो लिक्विड जाता है, कई बार प्रोसेस लिक्विड ही चला जाता है, ठीक है, प्रोसेस लिक्विड ही चला जाता है। प्रोसेस लिक्विड को ही हम लोग कूल करके भी डाल सकते हैं, कई बार उसको फिल्टर करके डाल देते हैं कि अगर उसमें इम्प्योरिटीज हो तो। और कई बार ऐसा होता है कि वो इतना ज़्यादा इम्प्योरिटी होता है कि वो प्रोसेस लिक्विड को हम एज ए सील में नहीं डाल सकते, उसकी जगह पे हम लोग बाहर से लिक्विड देते हैं। जैसे प्लान थर्टी टू की बात किए थे हमने, प्लान थर्टी टू में तो हम लोग बाहर से लिक्विड देते हैं क्योंकि बाहर वो एकदम जो प्रोसेस लिक्विड है वो कॉम्पेटेबल नहीं होता है सील में। तो ये dry gas seal जो है, यहाँ पे भी वैसे ही बात है, यहाँ पे लिक्विड की तो कोई बात नहीं हो रही है, जो भी सील होगा सील फेस में भी गैसेस ही जाएंगे, बट गैसेज को ऐसे भी कर सकते हैं हम कि हम Compressor के डिस्चार्ज से ही गैसेज ले लें और उस गैस को, जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे Compressor के डिस्चार्ज से ही गैस ले लिया गया, उस गैस को पहले फिल्टर कर लिया, अगर मान लीजिए उसमें कंडेंसेशन टेंडेंसी हो तो उसको थोड़ा सा हीट भी कर लिया, एक एन आर भी लिया, और इस तरह से मतलब एक पूरा seal skid, इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे कि क्या क्या कंपोनेंट होता है, बट मोटा मोटी आप समझिए कि उसी को फिल्टर करके, और यहाँ पे एक डीपीसी डीपी कंट्रोलर है, और कितना डीपी मेंटेन करना है वो डिफरेंस गैस से ले लिया, डिफरेंस गैस का प्रेशर जितना है उससे पॉइंट फाइव के जी डीपी मेंटेन करके और वो यहाँ पे गैस हम seal skid में दे दिए। ये एक सिस्टम हो सकता है। या फिर जैसे प्लान थर्टी टू में करते थे उसी तरह इसमें भी कर सकते हैं। ये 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 ऐसे ना दे करके हम बाहर से कोई नाइट्रोजन दे दिए, बाहर से क्लीन गैस दे दिए, तो क्लीन गैस को बाहर से क्लीन गैस को भी as a seal gas use कर सकते हैं, या प्रोसेस गैस को भी फिल्टर करके हम as a seal gas use कर सकते हैं कि कौन सा आपका ए, ए, मतलब अवेलेबल है और कौन सा आप एक तरह से बोला जाए कि कॉम्पेटिबल है इस सील के लिए, उसके बेसिस पे करते हैं। तो बहुत सारे Compressor में ऐसा भी होता है कि डिस्चार्ज सही रहता है, और मैंने बहुत सारे ऐसे Compressor भी देखा है जहाँ पे अलग से नाइट्रोजन दिया जाता है एज ए सील में। तो आशा करता हूँ कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा क्या है ये seal skid के बारे में डिटेल में हम लोग बात करेंगे, इसको अभी सोचने की जरूरत नहीं है। बट उस seal skid में बात करेंगे उससे पहले हम लोग dry gas seal कैसे काम करता है उसके बारे में डिटेल में समझ लेते हैं। तो ये हमारा सी dry gas seal का एक डायग्राम है जिसको मैंने यहाँ इस सोर्स से लिया हुआ है, और इस dry gas seal को आप देखो कि ये एक तरह से आप देखोगे कि ये ड्यूअल सील है। ड्यूअल सील क्यों है? क्योंकि यहाँ पे दो सील है। ये देखिए, एक ये इसको प्राइमरी सील बोल रहे हैं, ये आपका प्राइमरी सील हो गया और ये आपका सेकेंडरी सील हो गया, ठीक है, ये आपका सेकेंडरी सील हो गया और ये आपका शाफ्ट है और यहाँ पे labyrinth है जिसको मैंने एक्चुअल इमेज भी दिखाया था, labyrinth, ओके, यहाँ पे ये labyrinth है और यहाँ पे ऑब्वियसली इंपेलर्स होंगे, तो ये आपका इनबोर्ड हो गया, ठीक है। अब देखिए, अब क्या है कि ये दो, दो आ, सील हो गया, मैकेनिकल सील हो गया। इसके अलावा ये जो तीसरा सील है ना, इसको हम लोग Barrier seal या सेपरेशन सील भी बोलते हैं। इसका भी पर्पस समझाएंगे कि क्या होता है, इसको हम लोग समझेंगे अभी। Barrier seal या सेपरेशन सील भी बोलते हैं। अब देखिए, जो भी हमने फिल्टर गैस था या बाहर से भी कोई भी गैस है उसको हम लोग यहाँ पे इंटर कराते हैं। तो यहाँ पे जो इंटर हो रहा है इसको हम यहाँ पे दिखा रहे हैं, ये आपका प्राइमरी सील गैस हो गया। तो ये आपका प्राइमरी सील गैस यहाँ से इंटर हुआ। अब जो भी प्राइमरी सील गैस आप दे रहे हो ना, उसको कहा कितना पे दोगे, रेफरेंस गैस जो प्रेशर होगा, यहाँ से आपका जो रेफरेंस गैस गया है वहाँ के प्रेशर से, से मान लीजिए ये पॉइंट फाइव के जी ज़्यादा होगा, पॉइंट फाइव के जी, पॉइंट सिक्स के जी ज़्यादा होगा, इतना हाई प्रेशर पे आप दे दिए, ठीक है। तो ये इस प्रेशर पे आपने दिया और ये जो प्राइमरी सील गैस जो भी दे रहे, दे रहे हो, तो अब क्या होगा कि यहाँ पे तो मैकेनिकल सील है, यहाँ से तो सील, ये तो गैस पास नहीं हो पाएगा। तो मैक्सिमम जो सील गैस है ना, वो अल्टीमेटली ये रास्ता से labyrinth से होते हुए अंदर चला जाएगा, प्रोसेस गैस मतलब इंपेलर मतलब Compressor के अंदर चला जाएगा और अल्टीमेटली वो डिस्चार्ज में चला जाएगा। और हमने बात किया था कि कोई भी सील, मैकेनिकल सील, उसमें भी हल्का हल्का लीक होता है और वो लुब्रिकेशन के लिए रिक्वायरमेंट भी है। तो कुछ पार्ट जो हल्का सा जो इधर से आएगा ना, वो यहाँ से अल्टीमेटली जो है वो प्राइमरी वेंट से निकलेगा, ठीक है, प्राइमरी वेंट से, प्राइमरी वेंट से निकलेगा। और ये प्राइमरी वेंट जो है वो कहाँ पे रहता है, ये अल्टीमेटली फ्लेयर से कनेक्टेड रहता है, तो ये फ्लेयर में चला जाएगा, ठीक है। अब ये इस तरह से ये प्राइमरी सील गैस। अब सेकेंडरी सील, सेकेंडरी सील रहता है। सेकेंडरी सील में हम लोग मान लीजिए दूसरा एक कोई गैस, सेकेंडरी सील में तो ऑलवेज हम लोग बाहर से ही गैस देते हैं, तो ये मान लीजिए हमने नाइट्रोजन दे दिया सेकेंडरी सील, ये सेकेंडरी गैस हो गया, सेकेंडरी गैस। अब सेकेंडरी गैस को कितना प्रेशर पे देंगे, तो ये प्राइमरी का जो वेंट प्रेशर है उससे थोड़ा सा ज्यादा अमाउंट पे, ताकि जो भी ये प्राइमरी का जो गैस इधर से बाहर आया वो इधर बाहर ना जाए, इसके लिए यहाँ पे एक labyrinth भी है। तो मतलब जो भी प्राइमरी से सील से बाहर आएगा वो अल्टीमेटली प्राइमरी वेंट में ही जाएगा, वो यहाँ labyrinth में नहीं। और सेकेंडरी गैस जो है वो सेकेंडरी गैस को थोड़ा सा इसके इस प्रेशर से ज़्यादा रखना पड़ेगा ताकि प्राइमरी गैस इधर इस साइड ना आए। तो सेकेंडरी गैस को थोड़ा सा इस प्राइमरी फ्लेयर लाइन से इससे थोड़ा ज़्यादा अमाउंट पे रखते हैं। और वो गैस कहाँ जाएगा, ये तो सील है, इधर से मैक्सिमम गैस तो जाएगा नहीं, मैक्सिमम गैस इस labyrinth से होते हुए इस प्राइमरी वेंट फ्लेयर में चला जाएगा।
ठीक है। और कुछ पार्ट जो सील से इधर से आया, कुछ पार्ट जो सील से इधर से आया वो अल्टीमेटली यहाँ पे सेकेंडरी वेंट में चला जाता है और सेकेंडरी वेंट एटमॉस्फेयर में रहता है, सेकेंडरी वेंट एटमॉस्फेयर में रहता है, ठीक है। इसके बाद एक थर्ड जो सील होता है जिसको बैरियर सील या सेपरेशन सील बोलते हैं, ये मोस्टली labyrinth सील ही रहता है या कहीं कहीं पे सेगमेंटेड कार्बन रिंग सील्स भी होता है। यहाँ पे हम लोग एक थर्ड सेपरेशन गैस या बैरियर गैस देते हैं, आ, उसको मैं कोई और कलर से दिखा देता हूँ, हाँ उसको मैं से ब्लू कलर से दिखा देता हूँ। ये जो थर्ड गैस है, ये जो यहाँ से गया, ये से कार्बन सील से गया, ये अल्टीमेटली इसका कुछ पार्ट तो इधर सेकेंडरी वेंट में चला गया और कुछ पार्ट इधर एटमॉस्फेयर में चला गया। तो इसका क्या पर्पस होता है? इसका पर्पस ये होता है कि देखिए इस साइड तो फिर आपका जनरल बियरिंग आ जाएगा और आपका थ्रस्ट बियरिंग आ जाएगा, तो वो जो ल्यूब ऑयल है ना वो ड्राई गैस सील में चला जाए, क्योंकि ड्राई गैस सील में कभी भी लिक्विड नहीं जाना चाहिए। तो अगर गलती से लिक्विड चला गया तब तो ये, ये सील खत्म हो जाएगा, तो इसलिए वो ना चला जाए, इसलिए एक बैरियर गैस दिया गया है जिसकी वजह से ये एक तरह से दोनों मैकेनिकल सील को प्रोटेक्ट करता है। तो ये मोस्टली इसमें इंस्ट्रूमेंट एयर हम लोग देते हैं, तो इंस्ट्रूमेंट एयर इस तरह से देते हैं, कहीं कहीं पे नाइट्रोजन भी दिया जाता है, बट इंस्ट्रूमेंट एयर मैंने देखा है। तो इंस्ट्रूमेंट एयर से इस तरह से प्रेशराइज करके रहता है कि ल्यूब ऑयल कभी भी इधर ना आए, तो इस तरह से ल्यूब ऑयल से इधर हमने मैकेनिकल सील को प्रोटेक्ट कर लिया, ठीक है। तो अभी आपको समझ में आ गया कि कैसे कैसे काम कर रहा है। अब आप सोचते हैं एक केस लेते हैं, मान लीजिए कि हमारा मैकेनिकल सील ये आपका ये labyrinth फेल कर गया, ठीक है, labyrinth फेल कर गया तो प्रोसेस गैस, labyrinth फेल करने से भी अगर आपका ये प्राइमरी सील गैस है तो प्राइमरी सील गैस आपका थोड़ा ज़्यादा जाने लगेगा, ये एक प्रॉब्लम हो सकता है। मान लीजिए कि आपका प्राइमरी सील फेल हो गया तो क्या होगा, प्राइमरी सील फेल हो गया तो प्रोसेस गैस आपका बाहर आएगा, प्रोसेस गैस आपका बाहर आएगा, प्रोसेस गैस इधर से चला और ये तो सील फेलियर हो गया, नाइट्रोजन भी जो आ रहा है प्राइमरी गैस में वो भी इधर से चला, और ये अल्टीमेटली कहाँ चले जाएंगे, आपका फ्लेयर में जाएगा। और क्योंकि सेकेंडरी गैस का प्रेशर ज़्यादा है तो ये जो भी प्रोसेस गैस लीक हुआ है वो इस साइड नहीं आ पाएगा, सेकेंडरी गैस से भी इधर से ही जाएगा। तो इस तरह से आपका अगर कभी प्राइमरी सील फेल भी हुआ तो आपका Compressor का जो भी गैस है वो एटमॉस्फेयर में नहीं जा पाएगा, ठीक है, क्योंकि सेकेंडरी गैस का प्रेशर इस फ्लेयर लाइन के प्रेशर से ज़्यादा है, ठीक है। और तो ऑब्वियसली इसके कुछ इंडिकेशंस हो जाएंगे जिसके इंडिकेशन से आप ट्रिपिंग कर, Compressor में ट्रिपिंग लगा सकते हो और ट्रिपिंग लगाने की वजह से आप उसको फिर से चेंज कर सकते हो। तो ये कैसे कैसे होगा इसका पूरा सर्किट हम लोग डिटेल में बात करेंगे। ड्राई गैस सील का skid को हम लोग अभी डिटेल में बात करेंगे तो वहाँ सब चीज़ें क्लियर हो जाएगी। तो ये बात समझ में आ गया कि हम लोग दो सील क्यों यूज किए। दो सील इसलिए यूज किया कि कभी प्राइमरी सील अगर फेल भी हो गया, ये एक्चुअली डुअल सील है, तो अब तो भी हमारा जो गैस है वो फ्लेयर में जाएगा, एटमॉस्फेयर में नहीं जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगर मान लीजिए कि प्राइमरी सील तो इंटैक्ट है और सिर्फ सेकेंडरी सील फेल हुआ तो क्या होगा, सेकेंडरी सील फेल होगा तो यहाँ पे आपका सेकेंडरी गैस का फ्लो बढ़ जाएगा और ये अल्टीमेटली वेंट में जाने लगेगा। तो ये चीज़ को लेकर भी एक इंटरलॉक रहता है। तो इसके बारे में हम लोग अब सील स्किड के बारे में डिटेल में बात करते हैं।
अब देखिए सील skid जो है इतना समझने के बाद यहाँ पे देखिए एक Compressor बनाया हूँ, ये टू स्टेज Compressor है, यानी फर्स्ट स्टेज यहाँ से सक्शन हो रहा है, उसी तरह यहाँ पे भी सक्शन हो रहा है, बीच में डिस्चार्ज हो रहा है, इसलिए यहाँ पे एरिया कम कर दिया हूँ, ठीक है। अब देखिए ये दोनों, ये labyrinth मैंने दिखाया था और यहाँ से बीच में जो है ये रेफरेंस लाइन बना दिया, यानी सील बैलेंसिंग लाइन बना दिया और सील बैलेंसिंग लाइन को कनेक्ट कर दिया सक्शन लाइन से, ठीक है। अब देखिए ये दोनों के बाद यहाँ पे हमारा प्राइमरी सील गैस घुस रहा है, प्राइमरी माने प्राइमरी गैस जो घुस रहा है, जो प्राइमरी सील में जाता है, तो ये जो अभी जा रहा है यहाँ पे, ये देखिए इसको मैंने बनाया है प्राइमरी सील, तो ऑब्वियसली जो भी गैस जाएगा वो Compressor के अंदर यहाँ घुस जाएगा और सील से जो लीक हुआ वो इधर देखिए ये रास्ता पकड़ लिया और ये रास्ता से, और उसी तरह सिमिलरली इस साइड से भी देखा जाए तो ये रास्ता से पकड़ के ये अल्टीमेटली चला जाएगा फ्लेयर में, ठीक है। अब देखिए उसी तरह यहाँ पे सेकेंडरी सील के लिए जो हमने ये प्रोवाइड किया है, सेकेंडरी सील के लिए यहाँ से प्रोवाइड किया है, अब वो तो यहाँ पे मैकेनिकल सील है सेकेंडरी सील, तो वो ये इधर से ना निकल के ये पूरा इंटरमीडिएट labyrinth होते हुए ये क्या होगा, ये भी फ्लेयर से निकल निकल जाएगा। तो प्राइमरी सील का लीक और सेकेंडरी सील का नॉर्मल रूट ये फ्लेयर में हो गया। सेकेंडरी सील का जो लीक होगा वो डायरेक्टली एटमोस्फेयर में वेंट हो जाएगा और ये फाइनली फिर सेपरेशन सील या बैरियर सील भी बोलेंगे, जहाँ पे हमने जो भी प्रोवाइड करेंगे वो अल्टीमेटली क्या होगा, ये वेंट एटमॉस्फेयर साइड में चला जाएगा और लोकल वेंट में चला जाएगा, ठीक है। तो अब समझते हैं प्राइमरी सील के लिए जो गैस है उसका अरेंजमेंट कैसे होता है। जनरली क्या होता है कि अगर हम Compressor के डिस्चार्ज से ही दे रहे हैं, तो जैसे मान लीजिए Compressor के डिस्चार्ज से दे रहे हैं, उस केस में ऑब्वियसली स्टार्टअप के दौरान तो Compressor का डिस्चार्ज कुछ नहीं रहेगा, तो एक बैकअप के लिए या स्टार्टअप के लिए एक मान लीजिए हाइड्रोजन प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। ये कोई डीएचडीटी का सील, dry gas seal का सिस्टम बता रहे हैं। तो उसमें इस तरह से सिस्टम रहता है कि जब भी ये Compressor का जो डिस्चार्ज है उसमें प्रेशर कम होगा तो ऑटोमेटिकली ये हाइड्रोजन पे स्विच कर जाएगा। तो इस तरह से ये बैकअप Compressor रहता है, ठीक है, बैकअप सिस्टम रहता है। उसी तरह अगर हम प्राइमरी सील में अगर नाइट्रोजन जस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं तो, या फिर मान लीजिए फ्यूल गैस जस्ट प्रोवाइड कर रहा है, तो उस केस में क्या होगा, फ्यूल गैस हम प्रोवाइड कर रहे हैं और लेकिन फ्यूल गैस का प्रेशर कभी डाउन डाउन हुआ तो नाइट्रोजन जो है एज ए बैकअप रहता है। तो बहुत जगह केस में ये सब सिस्टम ही नहीं रहता, डायरेक्टली नाइट्रोजन ही प्राइमरी सील में प्रोवाइड करते हैं। तो जो भी है सील में, मैकेनिकल सील के फेस में कोई भी डर्ट नहीं जाना चाहिए, इसलिए जो भी हम ले रहे हैं उसमें एक फिल्टर रहता है और फिल्टर का डीपी मॉनिटर करते रहते हैं और वो डीपी जो है बढ़ने पे फिल्टर चेंज ओवर करना पड़ता है, ठीक है। अगर आप Compressor का डिस्चार्ज से ले रहे हैं और उसमें कुछ लिक्विड होने के चांसेज है तो फिल्टर के डाउन स्ट्रीम में हीटर भी हो सकता है। एनीवे ड्राई गैस ही जाना चाहिए सील में। तो ये जो है इसके बाद ये जो प्राइमरी गैस जा रहा है वहाँ पे एक डिफरेंशियल प्रेशर कंट्रोल होता है, जो कि सील बैलेंसिंग लाइन और इस जो प्राइमरी सील का जो गैस का प्रेशर इसके बीच का डीपी मॉनिटर करता रहता है और उस हिसाब से ये कंट्रोल वाल्व ओपन और क्लोज होता रहता है। तो जनरली पॉइंट फाइव के जी मेंटेन करते हैं, तो पॉइंट फाइव के जी अगर प्रेशर है ना ये मेंटेन करता रहेगा उस हिसाब से गया। तो ऑब्वियसली पॉइंट फाइव के जी से बहुत ज़्यादा प्रेशर ले लोगे तो अननेसेसरी गैस जो है वो Compressor में घुसता रहेगा, तो ये लॉस ही है। और पॉइंट फाइव के जी से बहुत कम प्रेशर करोगे तो ये प्रोसेस गैस जो है ना इस labyrinth के थ्रू इधर आ सकता है तो सील साइड में, तो ये ना हो इसलिए पॉइंट फाइव के आसपास डीपी जनरली मेंटेन किया जाता है, ठीक है। जो भी लीक हुआ, अब ये लीक हुआ, ये लीक जो है डायरेक्टली जो है इसको हमने रूट कर दिया फ्लेयर में। अब फ्लेयर में जो डायरेक्टली रूट कर रहे हैं ना, तो इसमें फ्लेयर में एक फ्लो मीटर्स रहते हैं। देखिए फ्लेयर, फ्लेयर में फ्लो मीटर है, फ्लो मीटर भी तीन रहते हैं। तो जब भी अगर प्राइमरी सील लीक होगा तो उसको आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, जब भी प्राइमरी सील लीक होगा ना तो इस फ्लेयर में जो गैस का जो फ्लो है वो बढ़ जाएगा। तो जो फ्लो बढ़ जाने पे जनरली टू आउट ऑफ थ्री पे इंटरलॉक होता है और ये Compressor ट्रिप हो जाता है, मतलब वो बताता है कि प्राइमरी सील लीक कर गया। दूसरी बात, ये प्राइमरी सील लीक हो तो उस केस में भी प्रोसेस गैस बहुत ज़्यादा इधर फ्लो ना हो, इसके लिए यहाँ पे एक आरओ दिया रहता है। आरओ का दो पर्पस है, एक वो आ, मतलब एक तरह से फ्लो टुवर्ड्स फ्लेयर को कंट्रोल करता है, और दूसरा बात कि आरओ देने की वजह से ना यहाँ पे अपस्ट्रीम में जो है ना प्रेशर बढ़ जाएगा अगर प्राइमरी सील का लीक होगा तो, क्योंकि प्राइमरी सील लीक होने से इधर फ्लो बढ़ा तो यहाँ पे अपस्ट्रीम में प्रेशर बढ़ जाएगा आरओ के, या कहीं कहीं पे यहाँ पे नीडल वाल्व भी दिया रहता है, तो नीडल वाल्व हो या आरओ हो वहाँ पे अपस्ट्रीम में प्रेशर बढ़ गया। तो दो तरीका है यहाँ पे पहचानने का कि प्राइमरी सील लीक हो गया। आरओ के अपस्ट्रीम में अगर प्रेशर बढ़ रहा है तो मतलब फ्लो बढ़ रहा है तभी ये प्रेशर बढ़ रहा है, तो उस केस में भी कहीं कहीं पे प्रेशर पे या कहीं कहीं पे फ्लो पे ट्रिप लॉजिक रहता है टू आउट ऑफ थ्री में, कि अगर तीन में दो प्रेशर बढ़ गया या तीन में दो फ्लो बढ़ गया तो यहाँ पे ट्रिपिंग हो गया, ठीक है। उसके आगे यहाँ पे नाइट्रोजन इसलिए दिया है कि फ्लेयर का कोई डर्टी गैस इधर बैक ना हो जाए, इसलिए यहाँ पे सॉरी एनआरबी दिया हुआ है, ठीक है। कहीं कहीं पे जैसे अगर नीडल वाल्व दिया है, अगर नीडल वाल्व दिया है तो उस केस में नीडल वाल्व के क्रॉस डीपी मॉनिटर करते रहते हैं। जब फ्लो बढ़ेगा तो ऑब्वियसली नीडल वाल्व के क्रॉस डीपी बढ़ जाएगा, तो उस डीपी पे ट्रिपिंग दिया रहता है। तो एनीवे जिस तरह का अरेंजमेंट होता है उस तरह के ट्रिपिंग होता है। तो एक बात यहाँ पे समझ में आ रहा है कि अगर प्राइमरी सील गैस लीक होगा तो फ्लो बढ़ जाएगा आरओ के या नीडल वाल्व के अपस्ट्रीम, आरओ के अपस्ट्रीम में प्रेशर बढ़ जाएगा या नीडल वाल्व है तो उसका डीपी बढ़ जाएगा। एक दूसरा, चूंकि प्राइमरी सील गैस का फ्लो यहाँ पे प्राइमरी सील गैस जो है अगर सील लीक हुआ है तो प्राइमरी सील इधर से एक्स्ट्रा आने लगेगा, इसलिए इसके थ्रू फ्लो बढ़ जाएगा। इसके थ्रू फ्लो बढ़ने की वजह से यहाँ पे मतलब एक तरह से आप समझो कि प्राइमरी सील को जाने का एक labyrinth का रास्ता के अलावा एक और रास्ता मिल गया, तो इसलिए इस लाइन में प्रेशर घट जाएगा और इस लाइन में प्रेशर घट जाएगा और प्राइमरी सील का फ्लो बढ़ जाएगा। तो वो सेम डीपी मेंटेन करने के लिए आपको इस कंट्रोल वाल्व को और खोलना पड़ेगा और प्राइमरी सील का फ्लो बहुत बढ़ जाएगा। तो एक तरीका ये भी समझ में आ रहा है कि फ्लेयर साइड में फ्लो बढ़ गया, बैक प्रेशर बढ़ गया या प्राइमरी सील का फ्लो बढ़ गया, तो ये सभी केसेस से हमको पता चलेगा कि प्राइमरी सील लीक कर गया, ठीक है। अब सेकेंडरी सील का जो अरेंजमेंट है उसका देखते हैं। उसमें मोस्टली नाइट्रोजन होता है हर केसेज में। नाइट्रोजन को फिल्टर कर लिया, फिल्टर करने के बाद प्रेशर कंट्रोल वाल्व होता है। प्रेशर कंट्रोल वाल्व जनरली ढाई के जी या दो डेढ़ के जी डिपेंडिंग ऑन कंडीशन वहाँ तक ला दिया। अब उसके बाद जो सील में जो भेजना है ना, वो सील में किस तरह से भेजते हैं कि ये जो प्राइमरी सील का जो वेंट है और सेकेंडरी सील का इनलेट है उसके बीच में एक डीपी मेंटेन करता है। और डीपी कैसे मेंटेन करते हैं, एक नीडल वाल्व के थ्रू, ठीक है। तो हमको इतना ही थोड़ा सा ही नाइट्रोजन देना है, बहुत ज़्यादा नहीं देना है। इस तरह से देना है कि यहाँ पे जो प्रेशर है उससे थोड़ा ज़्यादा रहे, ताकि जो भी नाइट्रोजन है वो ये रास्ता पकड़े, उल्टा प्राइमरी सील का लीक जो है ना सेकेंडरी सील में ना घुस जाए। इसी के लिए ये ऐसा अरेंजमेंट किया गया कि एक डीपी मेंटेन किया रहा है इसके आउटलेट से। तो ऑब्वियसली नाइट्रोजन जो है उसका प्रेशर थोड़ा ज़्यादा है यहाँ से, तो वो ये जो है ये फ्लेयर में चला जाएगा और इंटरमीडिएट labyrinth के थ्रू, और बाकी अगर कुछ लीक है तो वो वेंट में जाएगा, ठीक है। अब इसके इसमें इसमें अगर सेकेंडरी सील लीक होगा तो कैसे पता चलेगा? ऑब्वियसली सेकेंडरी सील लीक होगा तो इसके थ्रू जो फ्लो है वो फ्लो बढ़ जाएगा, क्योंकि उसको ये रास्ता तो मिला ही है, सेकेंडरी सील से एटमॉस्फेयर में भी जाने के रास्ता मिल जाएगा, तो फ्लो बढ़ जाएगा और ऑब्वियसली इसका डीपी घट जाएगा। मतलब क्या है, इस लाइन में प्रेशर घट गया क्योंकि एक एक्स्ट्रा रास्ता मिल गया, तो प्रेशर घटने की वजह से इसके बीच में डीपी घट जाएगा। तो अगर सेम डीपी मेंटेन करना है तो आपको नीडल वाल्व और खोलना पड़ेगा और फ्लो बढ़ाना पड़ेगा। तो आप समझ जाओगे कि एक हमको सेम डीपी मेंटेन करने के लिए फ्लो बढ़ाना पड़ रहा है, तो इसका मतलब सेकेंडरी सील लीक हो रहा है, ठीक है। अब कई बार जो ये जो बाहर का जो Barrier seal है जिसमें मोस्टली labyrinth रहते हैं, उसमें भी या तो हम नाइट्रोजन ही दे देते हैं, तो मतलब यहीं से नाइट्रोजन कनेक्शन लिया, एक और पीसीबी लिया और उस केस में एक और नीडल वाल्व के थ्रू हमने यहाँ पे दे दिया, या फिर कई बार इंस्ट्रूमेंट एयर प्रोवाइड किया जाता है, तो इंस्ट्रूमेंट एयर को भी एक पीसीबी के थ्रू लिया और ये इंस्ट्रूमेंट एयर को डायरेक्टली हमने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया, और ये बेसिकली हमको ल्यूब ऑयल को इस सील में आने से रोकता है। तो इसीलिए इस ये जो इंस्ट्रूमेंट एयर या फिर आपका जो नाइट्रोजन प्रोवाइड कर रहे हैं जो Barrier seal में, उसका जो पीसीबी के डाउनस्ट्रीम का जो प्रेशर है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पीसीबी के डाउनस्ट्रीम का प्रेशर अगर कभी घट गया तो मतलब इधर हमारा इंस्ट्रूमेंट एयर या नाइट्रोजन का फ्लो गिर गया, तो उस केस में क्या है ना कि lube oil dry gas seal system में आ सकता है, तो ये Dry Gas seal को प्रॉब्लम कर देगा। तो इसलिए यहाँ पे ट्रिपिंग लॉजिंग भी दिया रहता है, या कई बार ल्यूब ऑयल पंप का स्टार्ट परमिसिव भी इसी पे दिया रहता है कि जब तक यहाँ का प्रेशर नहीं आए तब तक ल्यूब ऑयल पंप आप स्टार्ट नहीं कर पाओगे। तो यही चीज़ यहाँ पे दिया है कि यहाँ पे देखिए टू आउट ऑफ थ्री में, सॉरी टू आउट ऑफ थ्री में एक ल्यूब ऑयल पंप का स्टार्ट परमिसिव दिया हुआ है, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे जो प्रेशर है एक लो प्रेशर स्विच दिया हुआ है। तो आशा करता हूँ कि ये पूरा सर्किट आपको समझ में आया होगा, और अगर फिर भी कोई डाउट रखता है, रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।